हेलो हेलो हेलो, कोई कोई मुझे सुन सकता है? प्लीज प्लीज सुनिए।
पीसीआर कंट्रोल रूम एक सौ छियानवे एक सौ सतानवे ध्यान दे।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। और अब बात है कुछ dongi baba की, जिसे पकड़ने के लिए जयपुर पुलिस का एक दल देश की राजधानी delhi में डेरा जमाए हुए है। और केवल जयपुर ही नहीं बल्कि delhi पुलिस भी एक उस शख्स की तलाश में है। दरअसल इस ढोंगी संत और खुद को भगवान बताने वाले शख्स के खिलाफ जयपुर की रहने वाली एक युवती ने पुलिस में दुष्कर्म का आरोप लगाते हुए मामला दर्ज कराया है, जिसके बाद हरकत में आई जयपुर पुलिस बाबा की गिरफ्तारी के लिए delhi पहुंच गई है। एक रिपोर्ट। अगली बार किसी बाबा के साथ हंसती शक्लों वाली फोटो देखो तो अट्रैक्ट ना हो जाना, पहले दिमाग लगाना। चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों है। कुछ युवतियों के साथ इन तस्वीरों में नजर आने वाले इस शख्स का नाम है Rajnesh Grover उर्फ Ashok Kumar. ये शख्स खुद को भगवान बताता है और लोगों को भगवान से मिलाने की बातें करता था, लेकिन फिलहाल तो पुलिस वाले इसकी तलाश में जुटे हैं। लोगों को खुद के लिए भगवान कहलवाना इसे काफी अच्छा लगता था और इसके निशाने पर अक्सर वो युवतियां हुआ करती थी जिनके या तो पिता नहीं होते या फिर पति नहीं होता। दरअसल छतरपुर delhi में ये बाबाजी satsang करता था और ये भगवान के नाम से जाना जाता था। ओशो के साथ मत जोड़िएगा इसे। आजकल ये पुलिस से भागे भागे फिर रहे हैं। एक बीस साल की लड़की को अपना शिकार बनाया था। उस लड़की ने हिम्मत की, बाबा के चंगुल से बच के निकली और अब बाबा का बैंड बजा दिया। दरअसल जयपुर में इस फैमिली का बिजनेस है। किसी रिश्तेदार के कहने पर बाबा रजनीश से संपर्क हुआ, फिर बराबर आना जाना रहने लगा। जयपुर में उस फैमिली का कोई शोरूम खुलना था। बाबा को इनवाइट किया गया तो ये ढोंगी भी यहां पहुंचा।
वहां बताया कि कुंवारी कन्या के हाथ से भोजन कराओ, तो मां ने अपनी बीस साल की बेटी को पेश कर दिया सेवा के लिए। वहां सेवा कराने के बाद बाबा उसे अपने साथ delhi वाले आश्रम ले गया। यहां आकर लड़की को पता चला कि वो बुरी तरह फंस चुकी है। बाबा ने उसे और लड़कियों के साथ अपनी तस्वीरें दिखाई, जिनमें लग रहा था कि साथ खड़ी औरतों को उसने जबरदस्ती हंसने को कहा होगा। उसने बताया कि मेरा साथ दो, मैं भगवान हूं, मेरे साथ रहने से तुम्हारा हर सपना पूरा होगा। और उसे अपने साथ goa और मुंबई में मस्ती करने चलने को कहा। लड़की ने विरोध किया और ढोंगी को धमकी दी कि मम्मी को बताएंगे, तो बाबा ने उसकी मम्मी की भी वैसी ही फोटो दिखा दी। लड़की सकते में आ गई, लेकिन हिम्मत की, वहां से घूमने जाने के बहाने निकल भागी। जाते जाते बाबा के मोबाइल से सारे फोटो भी ले लिए। भागकर घर पहुंची तब परिवार ने पुलिस में complaint की। पुलिस ने तफ्तीश शुरू की। पता चला कि धंधे में उतरने से पहले उसका नाम Ashok Kumar था। दुकान नहीं चली तो धर्म के धंधे में आ गया। satsang की दुकान खोल ली। ये बिजनेस अच्छा चल रहा था, लेकिन फिर पाप का घड़ा भर गया और असलियत सामने आ गई। बहरहाल अब जयपुर और delhi पुलिस इस शातिर शख्स को तलाश करने में जुटी है, ताकि इसकी कारगुजारियों की और तस्वीरें भी सामने आ सके। फर्स्ट इंडिया के लिए क्राइम डेस्क ब्यूरो रिपोर्ट। अब ये बाबा कब तक पुलिस के हाथ आता है ये देखना है। लेकिन अब आपको लेकर चलते हैं ख्वाजा नगरी अजमेर, जहां पिछले कुछ दिनों से रेलवे पुलिस काफी सतर्क नजर आ रही है। आने जाने वाले लोगों पर पैनी नजर और तलाशी अभियान और फिर कामयाबी भी। और एक बार फिर अजमेर रेलवे पुलिस को मिली एक बड़ी सफलता चांदी तस्करी मामले में। एक रिपोर्ट।
राजस्थान का अजमेर रेलवे स्टेशन, पहले अफीम तस्करी से ये रेलवे स्टेशन चर्चा में था। अब रुपये और चांदी भी यहां पकड़ी जा रही है। इस बार जी आर पी पुलिस ने एक युवक के पास से सत्रह किलो चांदी बरामद की है। आपको बता दें कि अजमेर जी आर पी ने सोमवार को चालीस लाख रुपए का काला धन पकड़ा था। आज जी आर पी के हत्थे एक युवक चढ़ गया, जो रेल से सत्रह किलो की चांदी की तस्करी करके उसे सिरोही ले जा रहा था। अजमेर रेलवे स्टेशन को कई बार आतंक की धमकियां मिल चुकी है, लिहाजा रेलवे स्टेशन पर x ray machine, metal detector और डोर फर्मिंग के अलावा चप्पे चप्पे पर सी सी टी वी लगे हुए हैं। लिहाजा सुरक्षा की दृष्टि से रेलवे स्टेशन पर पुख्ता इंतजाम है। ये युवक भी रेलवे स्टेशन के गेट से नहीं बल्कि परिसर के बाहर प्लेटफार्म से रेलवे स्टेशन के अंदर दाखिल हो रहा था। प्लेटफार्म पर एक कांस्टेबल की नजर उस पर पड़ गई। कांस्टेबल ने उसे रोका और बैग चेक किया तो बैग में चांदी की पायल और अन्य आभूषण थे। पूछताछ में युवक ने खुद को नौकर बताया। फॉयसागर रोड पर नाकोड़ा आभूषण भंडार के नाम से दो बिल भी नौकर ने पुलिस को बताए। पुलिस ने बिल की पड़ताल की तो उसमें भी गड़बड़ियां नजर आई।
एक काले बैग को लेकर के इधर से ए टी एम वाले फ्लाईओवर से ऊपर आए और दो नंबर प्लेटफार्म पर आए तो हमारे श्री जनक सिंह जी बुजुर्ग कांस्टेबल, उन्होंने चेक किया तो उनके पास में सत्रह किलो चांदी के पायल्स और अन्य तरह के आभूषण मिले। इनके पास में पूछा तो इनके पास में केवल एक लेटर लिखा हुआ था कि भाई ये हमारे द्वारा दिया जा रहा है बेचने के लिए, उसको जाए जा रहे हैं। उनको चेक किया, ये भी रॉन्ग साइड से आए, जिनको चेक किया सत्रह किलो चांदी में, इसको जो आ, कोई माकूल दस्तावेज पेश नहीं करने पर इनको एक सौ दो में जब्त किया गया।
पुलिस की माने तो आरोपी फॉयसागर रोड के काली मंदिर के पास का रहने वाला दिनेश जैन है। जी आर पी ने चांदी की पड़ताल कर तस्करी के माल को जब्त कर लिया है। साथ ही पुलिस ने आयकर विभाग को भी मामले की जानकारी दे दी है। पकड़ी गई चांदी का मूल्य लाखों में आंका गया है। पूछताछ में यह भी सामने आया है कि बरामद चांदी का मालिक कोई और है। आरोपी दिनेश जैन की भूमिका तो बस कोरियर की तरह।
सामने आया है कि आरोपी को ये चांदी सिरोही पहुंचानी थी। पिछले छह महीने में अजमेर रेलवे स्टेशन पर अफीम तस्करी, हवाले की रकम और अब चांदी की तस्करी से जुड़े कई मामले सामने आए हैं। ऐसे में ये तो साफ है कि अजमेर जंक्शन तस्करों के लिए ट्रांजिट पॉइंट बन चुका है। ऐसे में जी आर पी के लिए भी बड़ी चुनौती तस्करों को पकड़ने और तस्करी की माल पर अंकुश लगाने की है। फर्स्ट इंडिया के लिए अजमेर से प्रियांक शर्मा की रिपोर्ट। और अब खबर जयपुर से, जहां जवाहर नगर इलाके में हुई गैंगवार में फायरिंग के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी अशोक मीणा आमेर के सायवाड़ गांव का रहने वाला है। जवाहर नगर पुलिस के मुताबिक चौबीस सितंबर को बर्फ खाने के पास गगन पंडित अपने साथियों के साथ खड़ा था। उसी दौरान मनीष सैनी गैंग के साथियों ने फायरिंग कर दी। इस वारदात के तीन आरोपियों मनीष सैनी, विनय सैनी और राकेश शर्मा को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। चौथे आरोपी अशोक मीणा को गिरफ्तार कर लिया गया है। जांच अधिकारी के मुताबिक अशोक मीणा पहले भी कई मामलों में गिरफ्तार हो चुका है। इसके आपराधिक रिकॉर्ड का भी पता लगाया जा रहा है। और Dial hundred में आज फिलहाल इतना ही, लेकिन रहें सचेत और खबरदार। गुनाह की हर दस्तक को पहचानें और करें Dial hundred. नमस्कार।
हेलो हेलो हेलो, कोई कोई मुझे सुन सकता है? प्लीज़ प्लीज़ सुनिए।
पी सी आर कंट्रोल room एक सौ छियानवे एक सौ सतानवे ध्यान दे।